तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं कैसे अपने नामांकन संख्या से आधार कार्ड चेक। तो सबसे पहले हमें अपनी नामांकन संख्या ओपन करनी है। नामांकन संख्या आपको जब भी कभी आप किसी ऑथराइज सेंटर से अपने आधार करेक्शन या न्यू इनरोलमेंट करवाते हैं तो आपको आधार सेंटर से आपको नामांकन संख्या और वो रिसीविंग मिलती है। तो रिसीविंग जो होती है उस पर हिंदी में लिखा होता है अपडेट अनुरोध संख्या, उसके आगे हमारा चौदह डिजिट का नामांकन संख्या पड़ा होता है, उसके फ़ोटो के ऊपर हमें डेट और टाइम मिल जाता है। तो मैं फास्ट आपको समझाने की कोशिश करूँगा थोड़ा जल्दी, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइम लेते हैं तो सही नहीं रहेगा। तो ठीक है, ये हो गया हमारा रिसीविंग, ये हमारा ही रिसीविंग है, मैंने अपना जीमेल आईडी इस पर डलवाया है, तो इस वजह से ये मेरा नामांकन वाला रसीद है। तो ठीक है, हम चलते हैं चेक के लिए। ये हमारा गूगल क्रोम ओपन हुआ। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे अपने फ़ोन में गूगल ओपन करिएगा और रिसीविंग अपने हाथ में लीजिएगा, ना भी हो हाथ में, अगर मोबाइल फ़ोन में हो तो ऐसे ही मिनिमाइज़ करके साइड में डाल लीजिएगा और यहाँ पे टाइप कीजिएगा यू आई। जैसे आप इतना टाइप करेंगे यू आई, वैसे ही नीचे शायद आपके पास कई सारी ये वाली साइटें ओपन होके आ जाएँ, जैसे आप देख पा रहे होंगे। ये जो यू आई डी आई आपको दिख रही है, जैसे आप ऊपर लिखेंगे यू आई वैसे ही आपको दिख जाएगी। तो हम नीचे सिंपली ओपन कर देते हैं यू डी आई पे, फिर आपको नेक्स्ट पेज ओपन होगा और नेक्स्ट पेज या जो जितनी फास्ट हमारे फ़ोन में ओपन हुआ है शायद इतनी फास्ट ना भी हो, क्योंकि नेटवर्क का सब यहाँ पे खेल रहता है, जितना अच्छा नेटवर्क होगा उतना अच्छा ये वर्क करेगा। तो इस वाले साइट पे आप जब भी कभी यू डी आई ऊपर ऊपर आप जैसे ही लिखते हैं, उसके बाद जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा ओपन होके आएगा। इस वाले में आपको यू डी आई की ये जो मेन वेबसाइट दिख रही है इसी पे क्लिक करना है, जहाँ हमारा एरो दिया हुआ है रेड वाला। तो मैं सिंपली इस पर ओपन ओके करता हूँ। जैसे ही हम लोग ओके करते हैं तो फिर नेक्स्ट पेज ऐसे ओपन होता है। यहाँ पे आप हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन और मराठी, तमिल, गुजराती, कई सारी लैंग्वेज, पंजाबी, उर्दू, बहुत सी लैंग्वेज है आपको देखने को मिलेंगी। आपको जो आराम, कंफर्टेबल अच्छा लगे, जो भी सही लगे, जिस हिसाब का आप जानते हो उस हिसाब का आप लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम हम तो हिंदी और इंग्लिश के ही बारे में ज़्यादातर इधर बता सकते हैं, क्योंकि उसका है सेम ही प्रोसेस, कुछ अलग नहीं, बट वो जो मैंने बार बार देखी नहीं उसके बारे में नहीं बता सकते। तो हम इस पर सेलेक्ट करते हैं इंग्लिश पे, और जैसे इंग्लिश पे सेलेक्ट करेंगे नेक्स्ट पेज ऐसा ओपन होके आएगा, जिसमें आप हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फ़ोटोज़ और बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी। वो आधार का लोगो सबसे बड़ा वाला ऊपर जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। ये वाला ये वाला हमारा एक आईडी हुआ, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं नीचे को। तो हाँ देख लीजिए, ये हमारे में इंग्लिश और हिंदी का नीचे आप देख पा रहे होंगे, जो नीचे का ऑप्शन हमारे तरफ ये वाला, ये हिंदी और इंग्लिश का जो दिख रहा है, ये ऑटो ट्रांसलेट का ऑप्शन था, मैंने उसको चूज़ कर लिया था ताकि मुझे हिंदी और इंग्लिश दोनों मिल जाए। तो होता कभी-कभी किसी के फ़ोन में हिंदी में होता है, जैसे अब यू डी I open करेंगे तो हिंदी में आएगा, तो आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर से सेकेंड थर्ड कैटेगरी में आधार अपडेट पे, जहां आप, आप आधार अपडेट स्टेटस देख पा रहे होंगे, ये वाला, इस वाले कैटेगरी में आपको पहुंचना होता है। यहाँ पहुंचने के बाद आपको इस वाले में आधार, आधार अद्यतन स्थिति की जांच करें। अगर हिंदी में आपका पेज होगा तो आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ आप क्लिक करेंगे तब अपना आधार अपडेट स्टेटस चेक कर पाएंगे, क्योंकि होंगे बहुत सारे। आप अभी आप एक और देख सकते हैं, आधार स्थिति जांचें, यह आधार अद्यतन स्थिति की जांच करें। ऊपर में आप देख सकते हैं कि लिखा है आधार स्थिति जांचें, ये सभी चीज़ें हैं। लेकिन आप जब आधार अद्यतन स्थिति की जांच पे क्लिक करेंगे तभी आप अपनी नामांकन संख्या से आसानी से अपने आधार का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो ये रहा है इंग्लिश में, अब आपको मैं हिंदी, सॉरी ये रहा हिंदी में, अब आपको मैं इंग्लिश में दिखा दूं क्या लिख के आता। सेम वही पेज है, सारी चीज़ें हैं, बट क्या था वो ट्रांसलेट की वजह से कुछ ऐसा हो जाता है। तो देखिए ऊपर से वही कैटेगरी आपकी मिलेगी जिसमें मैंने आपको अभी बताया था। मैं इतनी तरी, अच्छे तरीके से सोच रहा हूँ, थोड़ा टाइम भले ही लगे लेकिन एक बार में समझ में आ जाए। तो ये हो गया आपका। फिर नेक्स्ट कैंसिल करते हैं और नीचे को थोड़ा बढ़ते हैं। फिर ये यार मैं भी जल्दी के चक्कर में भूल जाता हूँ। हम्म, ये है चेक आधार अपडेट स्टेटस, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। तो जैसे हम यहाँ क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज ऐसे ओपन हो गया था। अब वो वाली रिसीविंग जो हमारे हाथ में थी और ये हमारे फ़ोन में है, उसको हम ढूंढते हैं ज़रा सा। अब यहाँ रही, तो ये वाला हमें जैसे आपके हाथ में होगी तो ऊपर से जो टॉप, टॉप होगा सबसे लेफ्ट में कॉर्नर, वहाँ से आपको दिखेगी अपडेट अनुरोध संख्या। तो अपडेट अनुरोध संख्या हमारी, हमारी ये है सत्ताईस अट्ठाईस से शुरुआत है, आपकी कुछ भी हो सकती है। ये हर एक सेंटर की अलग ये शुरुआत में होता है। सत्ताईस अट्ठाईस ये जिस सेंटर से हम बनवाए हैं उस सेंटर का ये है सत्ताईस अट्ठाईस, आपके वहाँ कुछ भी हो सकता है, लेकिन होगा चौदह ही अंक का, ये कन्फर्म रहता है। और ऐसे ही डिवाइड होगा, चार पहले होगा, फिर बीच में पाँच और फिर उधर आपको पाँच, चौदह होता है ना, तो ऐसे करके लिखा होता है, ये सेम होगा। तो हम इसको डालते हैं यहाँ पे ज़रा, सत्ताईस अट्ठाईस बाईस छः सौ बयालीस, जैसे हम ऐसा डालते हैं, ऐसा डालने के बाद पूरा हाँ भरना रहता है तिरासी एक सौ आठ, सत्ताईस अट्ठाईस बाईस छः सौ बयालीस हो गया। तिरासी वन ज़ीरो एट इतना डालेंगे तो यह राइट हो जाएगा। जिसको नहीं जानकारी है वो इतना ही डालेगा और इतना डालने के बाद यहाँ आकर के कैप्चा फिल करके सबमिट पे क्लिक कर देगा। लेकिन ऐसा करने से आपका ये स्टेटस नहीं चेक हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यदि आप इंग्लिश में जानते हैं तो इंग्लिश में देखिए ये दिया हुआ है इनरोलमेंट अंडर, ये नंबर आप डालें चौदह डिजिट का। उसके बाद में आपको ये भी साथ ही में दिखाया गया है कि फिर क्या करना रहता है। फिर आपको चौदह वो डालने के बाद ये वाई वाई और एम एम आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए वाई वाई मतलब साल, जिस साल में आपका बना था, और फिर आपको महीने का ऑप्शन मिलेगा और फिर आपको डी डी मतलब दिन महीने वाई, और ये उल्टा लिखे, ये बोल रहे हैं कि उल्टा डालिए, मतलब अब है आपको दिखा दें, सॉरी, ये है हमारा डेट और टाइम, ये भी आपके फ़ोटो पे, आपके रिसीविंग पे, आपके फ़ोटो के ऊपर ही दिया होगा। तो हम इसको करते हैं जो अब देखिए दो जनवरी 2023 को बना था, यहाँ वही चीज़ बोल रहा है कि ऐसे डालना होगा। तो हम इसको जूम आउट करते हैं और यहाँ पे दो जनवरी को स्पेस नहीं देना है, सीधे हमें दो हज़ार तेईस डाल देना है। दो देखिए हमने नामांकन संख्या डाला तो दो हज़ार तेईस डाल दिया। यहाँ वाई वाई बोल रहा है, अब हम यहाँ एम एम डालेंगे मतलब महीने, तो हमारा था जनवरी ही था तो हम जीरो वन कर लेते हैं। अब आपके रिसीविंग में जैसा दिया हो सेम डालिएगा, बस यह स्पेस मत दीजिएगा। दो हज़ार तेईस जीरो वन और फिर क्या था जीरो छः, नहीं सॉरी जीरो दो था, हाँ दो तारीख, ये ऐसा पड़ेगा। फिर आपको ये चीज़ें हो गई। अब ये टाइम भी साथ में डालना होगा, ये हमने डाल दिया, टाइम सीधे डालना है ग्यारह बज के छः मिनट अठारह सेकेंड, ग्यारह छः अठारह यहाँ डाल देंगे हम, ग्यारह जीरो छः और अठारह, सॉरी ये हो गया हमारा डन। अब आप यहाँ हिंदी इंग्लिश करके वो चीज़ें देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। जैसे हमने हिंदी कर दिया, ये लिखा है देख लीजिए, चौदह अंकों की नामांकन संख्या डालने के बाद और नामांकन की चौदह अंकों की तारीख और समय एम एम, देखिए हाँ Y Y M M D D H M S ये होता है। जी देखिए बहुत से लोगों को पता होगा, बहुत से लोगों को नहीं पता, तो मैं ये भी बता दूँ, एम एम से होता है, सॉरी वाई वाई से होता है ईयर साल, एम एम से महीने अपने, और डी डी मतलब दिन, एच एम एस मतलब हर्स मिनट सेकेंड्स। अब इसको कहते हैं घंटे मिनट सेकेंड्स होता है। यह अट्ठाईस अंक मिलाकर आपकी नामांकन आईडी बनती है। चौदह वो हैं, चौदह ये, जब अट्ठाईस मिलते हैं तो नामांकन आईडी बन जाती है। फिर जाके हम इसको करते हैं जूम आउट और फिर हम अपने, अब ये आप जब राइट डाल देंगे तो यहाँ पे कोई भी, अभी एक इसमें कम करके देख लीजिए, मैंने आठ कम किया, देखिए ये रेड वाला आ गया इंटरमेंट, मतलब ये गलत बोल रहा है, सही डालिए। तो मैं यहाँ पे फिर से अठारह वही अपना एक ही बढ़ा देते हैं, हाँ यही तो था, और फिर यहाँ हम लोग कैप्चा डालेंगे, एक्स स्मॉल में है, ये चीज़ें भी थोड़ा ध्यान देनी है। ये एक्स है ना, पहले तो इसको स्मॉल लेटर में डालते हैं, फिर टी है कैपिटल में तो हम टी डाल दिए, फिर थ्री डालेंगे, फिर नौ डालेंगे, फिर ये हुआ आर और फिर ये सी, ये हो गया हमारा डन। अब सबमिट पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ इनवैलिड कैप्चा कोड, एक बार में कभी-कभी आप कैप्चा राइट भी डालेंगे तब भी नहीं लेता हूँ, मैंने शायद गलत डाल दिया हो, लेकिन ऐसा मुझे लग रहा है। ये हुआ, हम्म, फिर ये दो, अब देखिए सही से पड़ गया। फिर से करते हैं, हाँ देखिए जैसे ही आप ये चीज़ कंप्लीट करेंगे तो कभी-कभी आप जैसे यहाँ ऐसे कर देंगे तो ये चीज़ें जैसे आप सबमिट पे करते हैं जब सही होगा तो ये चीज़ें गायब हो जाएंगी। देखिए हमारा सब कुछ ख़त्म हो गया, तो फिर नीचे पूरा स्टेटस आ गया। स्टेटस में हम जहाँ से नामांकन सॉरी जहाँ से हम अपना करेक्शन करवाते हैं, जो भी सेंटर जाते हैं आधार सेंटर से, वहाँ से जब अप्लाई होता है तो वो होता है रिक्वेस्ट एक्सेप्टेड स्टेट। जब हम वहाँ से अपनी रिक्वेस्ट भेजे थे तो एक्सेप्ट कर ली गई है, जो भी हमारा Aadhar Card की स्थिति जांच करता है ऑफिसर या जो भी। तो उसके बाद वैलिडेशन स्टेज पे रुका हुआ है। वैलिडेशन स्टेज है this enrolment is under process, हमारा जो एनरोलमेंट था वो प्रोसेसिंग में चला गया है, अभी है। Please check again after a few days, मतलब रिक्वेस्ट करके बोल रहा है कि कुछ दिन बाद चेक करें, फिर मतलब कुछ दिन, तो अब कुछ दिन जो भी हो दस पंद्रह दिन लगता है, कुछ दिन में बहुत दिन आते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए हम ये भी बता दें कि कभी आधार आप करवाते हैं न्यू करेक्शन या न्यू इनरोलमेंट या करेक्शन जैसा भी अपडेट, तो आपका वो बीस दिन से नब्बे दिन का समय ले लेता है। उस बीच में आपका हो गया तो हो गया, नहीं तो आपका वो फिर रिजेक्ट में चला जाएगा। तो वो अभी मैंने इसे दो जनवरी को करवाया था, अभी तो छः ही चार ही दिन तो हुए हैं, तो अभी मैं इसे बहुत ज़्यादा पंद्रह से बीस दिन में हो जाता है। फिर ये हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल फ़ोन पे एक एस एम एस आ जाता है कि हाँ तुम्हारा रिजेक्ट हुआ है तो भी दिखाएगा, बना है तो भी दिखाएगा, जो भी आप मोबाइल नंबर उस टाइम उस पर दिए होंगे। तो कंप्लीट होगा जब, तो ये वाला जो आपका दिख रहा है कंप्लीट वाला, ये इस वाले स्टेज पे ये इतना डार्क सा हो जाएगा। अभी यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, तो जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। और जब कंप्लीट दिखेगा तो यहाँ पे आपका कुछ और दिखने लगेगा। जब आपका कंप्लीट होगा तो यही वाला सेम इस ये जगह पे लिखा होगा, लेकिन वहाँ पे होगा कि सक्सेसफुली आधार जनरेट हो गया है, कृपया डाउनलोड कर लें आप, बस ये होगा। तो आप अच्छे से जान गए होंगे। बाकी हमने पहली बार ये वीडियोस बनाया है और मैंने आप लोगों को इस वजह से सेंड किया है क्योंकि बहुत से फ़ोन आते रहते थे कि भाई कैसे चेक करें कैसे, मैंने सोचा वीडियो भी भेज दें और आप देख भी लेंगे और कमेंट में मुझे बता भी देंगे कि मैं यूट्यूब पे वीडियो कैसे बना के डाला, मेरा वीडियो सही लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, ये कमेंट करिएगा। बाकी व्यूज़ और ये सभी चीज़ें मुझे अभी परवाह नहीं है कि मेरे सब्सक्राइबर और व्यूज़ आएँ, मुझे इस सब चीज़ों से ज़्यादा परवाह नहीं, क्योंकि मैं सोचता हूँ सभी लोगों को मैं जो जानता हूँ वो जानकारी मिल सके और मैं आगे आपको शायद बेहतर से बेहतर कुछ सिखा सकूँ। इस वजह से अगर सपोर्ट करते हैं तो मैं ज़रूर ये सब कर सकता हूँ। Thank you all.